अगर ये चुनाफ जीत गए इनोंने बीजेपी का एक नेता नहीं छोड़ा आडवानीची की राजनीती खतम कर दी इनोंने मुरली मनवर जोशी की राजनीती खतम कर दी सुमित्रा महाजन की शिवराज सिंग चोहान जिसने मध्यपरदेश का चुनाफ जीत के दिया इन लोगों ने शिवराज सिंग चोहान ने उसको मुख्यमंतरी ने बनाया उसकी राजनीती खतम कर दी वसंद्रा राजी की राजनीती खतम कर दी, इन्होंने खट्टर साथ की राजनीती खतम कर दी, डॉक्टर रमन सिंग की राजनीती खतम कर दी, अब अगला किसका नंबर है, योगी आदित के नाथ, अगर ये चनाथ जीत गए, मेर से लिखवालत दो महीने के अंदर उत्तर प यही तानशाही है दोस्तों वन नेशन वन लीडर यह चाहते है एक ही तानशाह इस देश के अंदर बचेगा हमारा देश बहुत महान है चार हजार, पाँच हजार साल पुराना हमारा देश है इसके पहले पिछले चार हजार साल में कई मोक्षे आए जब इस देश के ओपर ताना शाहों ने कब्जा करने की कोशिश की लेकिन हमारे देश के लोगों ने उन ताना शाहों का तख्ता उखाड के फेक दिया जब जब हमारे देश में ऐसा मौका आया कि ताना शाह ने हमारे देश के ओपर कब्जा करने की कोशिश की इस देश की जनता ने उसका तखता उखाड़ के फेक दिया आज एक ताना शाह इस देश से जनतंतर खतम करना चाहता है आज एक ताना शाह इस देश से लोकशाही खतम करना चाहता है मैं पूरे तन मन धन से लड़ रहा हूँ संगर्ष कर रहा हूँ उस्ताना शाग के खिलाव एक सोचालिस करोड़ लोगों का साथ चाता हूँ मेरे अकेले के करने से नहीं होगा एक सो चालीस आज मैं आप लोगों से भीख मांगने के लिए आया हूँ एक सो चालीस करोड़ लोगों से 140 करोड लोगों से भीख मांगने के रहा हूं मेरे देश को बचा लो मेरे भारत वर्ष को बचा लो मेरे भारत वात्मा इस दाना शाही से बचा लो मेरे देश को तो मैं लोगों को देश के लोगों को अगा करना चाहता हूं मोदी जी अपने लिए वोट नहीं मांग रहे मोदी जी अमिच्छा को प्रधान मंत्री बनाने के लिए वोट मांग रहे मैं पूछना चाहता हूँ मोदी जी से और हमिच्छा जी से ये मोदी की गारंटी पूरी कौन करेगा क्या हमिच्छा मोदी की गारंटी पूरी करेंगे जब आप अगर जो जो वैसे तो मेरे को लगता मैं भी आउंगा उसके ओपर मुझे नहीं लगता इनकी सरकार बन रही है लेकिन जो जब बीजेपी को वोट देने जाएं वो ये सोच के जाना कि आप मोदी जी के नाम पर वोट नहीं दे रहें आप अमिच्छा के नाम पर वोट दे रहें अब एक खुश खबरी है आप लोगों के लिए अब एक खुश खबरी है सब को बता दे ना जो मैंने बाते कहीं है बड़ी सोच समझ के कहीं है वहाँ बैठके यही सोच रह था 50 दिन से दोस्तों पूरे देश के मेरे को बाहर निकले हुए 20 घंटे हो गए इन 20 घंटों के अंदर भी मैंने रात भर मैं जन्ता से बात कर रहा था लोगों से फोन कर रहा था रात को आंधी आई दी पिछले 20 घंटे में मैंने जो बात चीत करी है कई बड़े बड़े एक्सपर्ट से बात की चुनाव विशलेशकों से बात की से बात की जन्ता से बात की फोन पे लोगों से मेरा अपना आकलन है कि चार जून के बाद इनकी सरकार नहीं बंगरी मोगी सरकार है एक और पॉइंट है जब मैं जेल के अंदर था तो कुछ लोगों ने यह मुद्दा उठाया केजरिवाल सी एंपद से स्तीफा क्यों नहीं देता दोस्तों केजरिवाल को कभी किसी पद का लालच नहीं हुआ मैं आप मंत्री मुख्य मंत्री परदान मंत्री यह सब बनने नहीं आया इंकम टैक्स में कमिशनर की नौकरी करता था कमिशनर की नौकरी छोड़के दिल्ली की जुगियों के अंदर एक नी दो नी तीन नी दस साल तक मैंने दिल्ली की जुगियों के अंदर कांग किया है सुन्दर नगरी और नंदर दिल्ली की जुगियों के अंदर इंकम टैक्स कमिशनर की नौकरी छोड़के, जब मेरे को दिल्ली की जंता ने पहली बार सीम बनाया, असूलों के उपर 49 दिन के अंदर सीम पत्से इस्तीफा दे दिया था, एक चपरासी की नौकरी कोई नी छोड़ता, सीम बनने के लिए लोग अपना दाया हाथ कटाने के लिए तयार होते हैं, मैंने खुद से अपने आप सीम की कुर्सी को लात मार दिती 90 दिन के अंदर, अज मैंने सीम पत्से इस्तीफा क्यूं नहीं दिया जेल जाने के बाद, दोस्तों पिछले 75 साल में भारत वर्ष में इतने राज्यों के चुना हुए इतने राज्यों के चुना हुए दिल्ली के अंदर सबसे एतिहासिक बहुमत से आम आदमी पार्टी जीती 55-56 परसेंट वोड एक बार 67 सीट, एक बार 62 सीट इतने भारी बहुमत से आज तक कोई राज्य की सरकार 75 साल में नहीं जीता इतने भारी बहुमत से जीतने के बावजूद जूटा केस अब उनको पता है वो हमें हरा नहीं सकते दिल्ली के अंदर उन्हें पता अगले 20 साल तक दिल्ली में आमाद्मी पार्टी को कोई नहीं अरा सकता तो उन्होंने एक शड्यंत्र रचा राजनेतिक शड्यंत्र रचा केजरीवाल को जूते केस में जेल भेज दो केजरिवाल को इस्तीफ़ा देना पड़ेगा केजरिवाल की सरकार घर जाए उन्हाने ये शद्यंत्र रचा मैने कम मैं भी स्तीफ़ा नहीं दूंगा तुम अगर तुम अगर जंतंत्र को जेल में कैद करोगे तो जंतंत्र जेल से चला के दिखाएंगे दोस्तों सरकार भी जेल से चला के दिखाएंगे कता इस्तीफा तुम्हारे ट्रैक्ट में फसने वाले नहीं हैं यह अगर हमने स्तीफा दे दिया यह तो बड़ा अच्छा इनके लिए जिस राज्य के अंदर यह चुना भारेंगे उसके मुख्यमंतरी को पकड़ की जेल में डाल दो सरकार गिरा दो उसके मुख्यमंतरी को पकड़ की जेल में डाल दो सरकार आज मैं अगर दिल्ली की जेल के अंदर रहके दिल्ली की जेल से इस्तीफा नहीं दे रहा वो इस तान वुर्ण भावो मेरे जएल मेट चला के जैल सेल हों इस भावो क्यों खासकर मेरी मां बहले महिएं वहुत रोहीं कös ने में मंदत्य मांगि मैं सबक Pictures करना चा करें कि ऐसके दूरा dice का करोणो marine आपकत पूरी दुनिया भर से करोडों लोगों ने दुवाएं वेजी उन्हें के आशिरवात का कमाल है कि आज मैं आप लोगों के बीच में हूँ आप लोग सब लोग सुखी रहें देश खूब तरक्की करें भले भूले आप सब लोग खूब खूब खुश रहें ऐसे मेरी प्रभ झाप लोगों ही देने देशना कमेशधिन करें और हूव गया में दिए आपाप सुट में हीजू